सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहले न्यूस पाने के लिए घंटी को ज़रूर दबाए मारुत्ती सुजुकी ने देश की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कॉम्पेक्ट सुभी विटारा बेजा के फेसलिफ्टिट मॉडल को लॉंच कर दिया है मारुती ने आटो एक्सपो दोजा बीस में ब्रैजा फेसलिफ्टिड को पेश किया था खास बात यह कि नई विज़ा की कीमत ने कटौती देखने को मिलती है कार के बेस वेरियन की कीमत 50,000 रुपे कम हो गई है जबकि टॉप हाइबिड वेरियन के दाम में 25,000 रुपे की कटौती की गई है कार के लुक की बात करें तो इसमें भी थोड़े बहुत बदलाब देखने को मिल रहे है ब्रेजा के इस नए अफ़तार में नया फ्रंट ग्रिल दिया गया है और कार के हेडलम्स का डिजाइन भी बदला गया है इसके अलावा विटारा ब्रेजा में अब मारुती का स्मार्ट प्ले स्टूडियो भी मिलेगा साथ ही मारुती में ब्रेजा 2020 खे दो नए कलर्स और नए डूल टोन कलर्स कीम भी पेश किया है विटारा ब्रेजा फेसलिफ्टी 2020 में आपको नए 1.5 लीटर BS6 पेट्रोल इंजन मिलेगा साथ ही इस कार में आटोमेटिक ट्रांस्मिशन के साथ स्मार्ट हाइबीड टेक्नोलोजी भी मिलेगी जो कि ये नए इंजन पावर मामले में ज़्यादा बेतर है कार के माइलेज की बात की जाए तो ब्रेजा मेनियल की फ्यूल एफिसेंशी 17 किलोमेटर परती लीटर की है जबकि मारूती के स्मार्ट हाइबीड के साथ आने वाली Automatic Transmission Breza की Fuel Efficiency 20-22 km पंती लीटर की बताई जारी है बतादे की Breza में आपको 2016 के AutoVaxon में लॉंच की गई थी लॉंच के बाद से ही मारूती अब तक भारत में पाँच लाग विटारा बेजा की बिकरी कर चुकी है ये SUV सेगमेंट में सबसे जल्Д ही पाँच लाग की बिकरी का आंकड़ा छोने वाली तो दोस्तों आपनी रहा हमें ने कमेंट में जरूर बताए आपको इन नई जनरेशन विटारा बेजा कैसी लगी क्या आप इसको लेना पसंद करेंगे आप नहीं रहा हमें कमेंट में जरूर बताए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो बिना लाइक करें इस वीडियो को मज जाएगा आज के वीडियो का टार्गेट अगत है 900 लाइक का जल्ली से 900 लाइक के टागेट को पूरा करे, हमारे जलान हिंदी न्यूस को सप्पोर्ट करे एच और वीडियो देखने के लिए हिंदी न्यूस चाहें को सब्सक्राइब करे और वीडियो को जीतना हसके शेयर करे तो मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद